क solamente number two करते हैं हम किस सब कό i adjustment number two outstanding लूट नो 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 ओस्टेंडिंग औसमें को हम एक और नाम से जाते हैं अनपेड इसको एक और नाम से जाना जाता है एरियर इसको एक और नाम से जाना जाता है पेवल इसको एक और नाम से जाना जाता है डियू इसको एक और नाम से जाना जाता है नॉट पेड इसको एक और नाम से जाना जाता है ठीड, ठीक है, तो इतने सारे नाम मैंने पता है क्या लिख दिया, कई बार question में आ जाता है, तो आपको समझ में आना चाहिए कर नाम है, तो मतलब out sending की बाद चल कहा है, सबसे famous नाम होता है कुण सा, out sending जो हम ज़्याद से ज़्यादा use करते हैं सर यह भी आपको दो जगए देखने को मिल सकता है या तो दे सकता एक्जामनर अड़्जस्मेंट के अंदर या फिर दे सकता है आपको ट्राइल बैलेंस के अंदर हम दो ही तो चीजे कर रहे हैं यहां पर या तो गीवन हो सकता है अगर सर यह गीवन हुआ हमें ट्राइल बैल अगर गीवन वह ट्राइल बैलेंस में तो एंट्री कहां कितनी करेंगे बताओ एक ही होनी चाहिए तो सर आउस्टेंडिंग का नीचर देखा जाए तो लाइबलीटी होता है तो हमें लिखना है लाइबलीटी साइड लाइबलीटी गलत हो गया लाइबिलिटी साइट ठीक है अगर आपका गीवन हुआ सर कहां सर गीवन हुआ मैंने पीछे अगर गीवन हुआ आपका अट्जस्मेंट में तो सर अट्जस्मेंट में जैसे ही दे दिया तो कितनी जगा ले जाओगे सर दो जगा जाएगे अट्जस्मेंट में हुआ तो दो जगा जाएंगे सर दो जगा कहां जाना है सर एक जाएंगे हम प्रॉफिट अन लॉस या फिर ट्रेडिंग मतलब सब समझा नहीं प्रॉफिट अन लॉस या ट्रेडिंग आउटस्टेंडिंग की बात कर रहे है न तो ये सारा का सारा आउटस्टेंडिंग पता है किस पर डिपेंड की बात कर रहा हूं मैं ये खर्चे की बात कर रहा हूं outstanding income भी हो सकता है sir मैं किसकी बात कर रहा हूं यहां पर कैster की बात कर रहा हो मैं थेंडंडंग कि बात कर रहा हूं तो खर्चा यह तो ट्रेडिंग में हो सकता» यह बहुत हैं कि बढम है इसलिए मैंने लिखे जैसे सर, अगर हुआ outstanding wages, तो हम कहाँ add करेंगे, trading में जाएंगे, और उस trading के अंदर क्या करेंगे, add कर देंगे, wages के अंदर, अगर हुआ outstanding salary, तो कहाँ जाएंगे, P handle में जाके add करेंगे, तो दोनों जगा जा सकता है, वो add हो जाएगा, तो आपका क्या होगा, add in expense हो जाएगा, और ये कहीं भी जा सकता है, add in expense related to account, यानि सर ट्रेडिंग से related है, तो ट्रेडिंग में, PL से related है, तो PL में, सर अगर बात करें, अब दूसरा कहाँ जाएगा, सर, balance sheet में, सर, balance sheet में कहाँ लेके जाओगे इसे, balance sheet में लेके जाएंगे इसे, किस side बताईए, liability side, liability side, balance sheet में कहाँ जाएगा, liability side, अगर मानलो, मैं example भी ले लेता हूँ, example सोचो, हमारा पहले से rent given है, 4000 रुपे, ठीक है, और outstanding rent दे दिया, मान लेते हैं, 1000 रुपे, तो ये 1000 रुपे, तो दोनों, ये कहाँ पे चला जाएगा, सर, P&L में, और P&L में क्या आगे हमारा, total 5000, अब कहाँ चले जाएगा, balance sheet के, तो liability में 5000 लेके जाएंगे, 4000 लेके जाएंगे, या 1000 लेके जाएंगे, तो सर, यहाँ पे कितना लेके जाएंगे हम, 1000 लेके जाएंगे, इस बात को आप समझिएगा, कोई doubt, clear है यहाँ तक, तो यह यहाँ पे हो सकता है, लेकिन अब कुछ चीज़े और भी ध्यान रखना है, जरूरी नहीं है, कि आपका गीवन हो, trial balance में, तो हमारा यह दे रखा है, और एक adjustment, चलिए ठीक है, एक और adjustment होता है, hidden adjustment, मैं उसके लिए separate ही एक concept लेके आ जाएंगा, कई बार balance sheet, trial balance के अंदर होते हुए भी वह adjustment का पार्ट बन जाता है, जिसको मैं hidden adjustment बोल रहा हूँ, तो वह मैं अलग से ले लुगा, ठीक है, चलिए सर, adjustment number 2 में कोई doubt, 3 पे आ जाते हैं, मैं इस पे star भी लगा देता हूँ, सर, इसका एक पार्ट pending है, आउटसेंडिंग का एक पार्ट pending है, यह आउटसेंडिंग का पार्ट A मानलो, B हम कभी करेंगे hidden adjustment में,